आज हम लोग बात करेंगे दामोदर वैली कॉरपोरेशन। जी हाँ, दामोदर_घाटी_निगम। इससे पहले हम लोगों ने देखा था स्वर्ण रेखा बहुउद्देशीय परियोजना को। तो दामोदर_घाटी_निगम जो दामोदर वैली प्रोजेक्ट है इसको जानेंगे और सबसे पहले ये जानेंगे कि इसकी ज़रूरत क्यों पड़ी। कुछ प्रश्नों का जवाब हम लोग ढूंढेंगे कि आखिर इसकी ज़रूरत क्यों पड़ी, ठीक है, और फिर इसका उद्देश्य क्या था। तो जैसा मैंने कहा था कि कोई भी रिवर प्रोजेक्ट, विशेषकर जब रिवर प्रोजेक्ट होता है वो बहुउद्देशीय होता है। पहले कुछ सर्टन उद्देश्य को, कुछ मैंने गिने चुने उद्देश्यों को लेकर चला जाता था, लेकिन अब ये बहुउद्देशीय होने लगा। अगर दामोदर वैली कॉरपोरेशन की बात करें, हम लोग उद्देश्यों की बात करें तो अब जानते हैं इसका जो सबसे महत्वपूर्ण उद्देश्य था बाढ़ का नियंत्रण। बाढ़ नियंत्रण, बाढ़ नियंत्रण। अब क्या है कि बाढ़ नियंत्रण, फिर जो महत्वपूर्ण था कि ये जिस क्षेत्र से होकर गुजरती है वहाँ अपरदन बहुत ज़्यादा होती है। अपरदन होने के कारण क्या होता है कि भूमि डिग्रेड, वो एक जगह से दूसरे जगह खिसक रही है, उसका ऊपरी परत, इससे क्या होता है कि बहुत तेज़ी से बंजर हो रहा था। तो ये संपूर्ण क्षेत्र दामोदर घाटी क्षेत्र जो था, ये इसको बंजरीकरण से रोकने के लिए कि बंजर ना हो, तो ये भी एक उद्देश्य रखा गया था। तो क्या था कि अपरदन नियंत्रण, ठीक है, दो, ठीक है। चलिए फिर आप जब आगे बढ़ेंगे तो अब चलिए, अब तो सारा कुछ बहुउद्देशीय है, तो सब अब क्या होगा कि विद्युत उत्पादन, स्वाभाविक बात है, विद्युत उत्पादन, अब सिंचाई भी होगा, पेयजल भी आएगा, पेयजल है ना। छः, आप जानते हैं दामोदर वैली कॉरपोरेशन जिस एरिया में है ये कोल बेल्ट है, बेल्ट है, और इस कोल बेल्ट एरिया में बहुत सारे उद्योग भी स्थापित किए गए हैं और इंडस्ट्रियल बेल्ट डेवलप हुआ है, है ना। तो इसके लिए ऐसे उद्योगों को पानी भी चाहिए, तो ये उद्योगों के लिए भी, औद्योगिक क्षेत्रों के लिए उद्योगों को क्या तो जल मुहैया कराना। फिर आगे हम लोग जैसे बढ़ेंगे तो अब देख लेते हैं, देखिए क्या ये अब देख लेते हैं तो मत्स्य पालन स्वाभाविक रूप से रिजर्वायर की बात है। चलिए फिशरी, मत्स्य पालन, ठीक है। अब है कि जब डैम बन गया तो पर्यटन भी विकसित होगा, पर्यटन, ठीक है। तो देखिए ये जो मेजर काउज है इस दामोदर बहु घाटी निगम का, घाटी निगम जो बहुउद्देशीय प्रोजेक्ट है उसका मेजर कारण क्या है, तो चलिए तो इस देख लेते हैं। तो बाढ़ नियंत्रण फर्स्ट एंड फॉरमोस्ट कॉज तो यही था, बाढ़ नियंत्रण। फिर अपरदन नियंत्रण, विद्युत उत्पादन, सिंचाई, पेयजल, उद्योग को जल मुहैया कराना, मत्स्य पालन, पर्यटन। ये दामोदर नदी घाटी परियोजना बहुउद्देशीय परियोजना क्यों बहुउद्देशीय है तो ये समझ में आ गया, ये बहुउद्देशीय हम इसलिए कहते हैं, ठीक है। इसमें बहुत सारे उद्देश्य क्या है तो समाहित है, इसलिए हम इसको क्या बोलते हैं, बहुउद्देशीय परियोजना। तो चलिए अब इसका कहानी तो जानना होगा। आखिर दामोदर_घाटी_निगम आप जानते हैं भारत का प्रथम बहुउद्देशीय नदी घाटी परियोजना। क्या है ये? भारत का प्रथम बहुउद्देशीय नदी घाटी परियोजना। कौन सा? तो दामोदर नदी घाटी परियोजना, ठीक है। इसलिए मोस्ट इम्पॉर्टेंट हो जाता है, केवल झारखंड के लिए ही नहीं, विभिन्न एग्जामों के लिए। तो ये क्या है, क्यों है, ये भी जानते हैं क्या है। तो अब जान रहे हैं कि Damodar River, ठीक है, तो दामोदर नदी, हाँ मुख्य नदी हो गया दामोदर, और जो दूसरी मुख्य नदी है वो है बराकर, ठीक है। ये दो नदियाँ हुई, दामोदर एंड बराकर। ये दोनों नदी में, ये दोनों नदी के बीच का क्षेत्र, इसकी जो सहायक नदियां हैं सबको मिलाकर ये बना है। और फिर ये आगे जाकर क्या तो हुगली में मिल जाती है। हुगली आप जानते हैं, हुगली रिवर में पश्चिम बंगाल से भी कई नदियां मिलती है। हल्दिया में इसको समुद्र में जाने से पहले, समुद्र में मिलने से पहले कई नदियां आकर मिलती है। तो मूलतः हम बात किसकी कर रहे हैं, तो हमारा फोकस हो गया किसमें, हमारा फोकस हो गया दामोदर और बराकर का जो क्षेत्र है, इससे मिला हुआ क्षेत्र, और इस क्षेत्र के लिए विशेषकर क्या बना, तो दामोदर नदी बहुउद्देशीय, माने दामोदर_घाटी_निगम का दामोदर बहुउद्देशीय परियोजना, ठीक है, DVC दामोदर वैली कॉरपोरेशन का। चलिए, तो ये जो पूरा क्षेत्र है कितना किलोमीटर का जानते हैं? लगभग पच्चीस हजार वर्ग किलोमीटर का। ये दामोदर_घाटी_निगम जो है, इससे जो लाभान्वित क्षेत्र हो रहा है वो क्षेत्र है पच्चीस हजार वर्ग किलोमीटर। सोच लीजिए कि कितना विशाल क्षेत्र में, ठीक है। ये पूरा प्रोजेक्ट जो है DVC का, ये कितना स्क्वायर किलोमीटर में है, तो पच्चीस हजार वर्ग किलोमीटर में, ठीक है। ये दामोदर नदी जो है इसका लेंथ कितना है, तो दामोदर नदी का है पाँच सौ बिरानवे किलोमीटर, ठीक है। दो सौ नब्बे किलोमीटर झारखंड में है, ठीक है, पाँच सौ बिरानवे कुल की बात कर रहे हैं तो पाँच सौ बिरानवे। और ये बराकर नदी जो है ये दो सौ पच्चीस किलोमीटर लंबी है, कितना, तो दो सौ पच्चीस किलोमीटर लंबी है। चलिए अभी नदी के बारे में बता रहे हैं, अभी दामोदर घाटी प्रोजेक्ट में नहीं पहुंचे हैं, ये हो गया। अच्छा, दामोदर में मैंने कहा था कि पाँच सौ बिरानवे में से झारखंड में कितना है, तो दो सौ नब्बे, ये सब पूछा जा सकता है, इसलिए जानना चाहिए कहाँ, तो झारखंड में, ठीक है। देखिए यहाँ क्या हो गया कि हमारे पास दो नदी दामोदर और बराकर, और इसकी सहायक नदी, फिर आगे जाकर ये हुगली मिलेगी और हुगली की सहायक नदी, तो ये जो पूरा प्रोजेक्ट है बस इसी में समाहित है, ठीक है, दामोदर घाटी परियोजना, ठीक है। हम बात कर रहे हैं दामोदर घाटी परियोजना की। तो चलिए ये मोटा मोटी समझ में आ गया कि इस परियोजना में क्या है। तो ये इस परियोजना की प्रमुख नदी दामोदर और बराकर हो गई। इस परियोजना का कुल क्षेत्रफल क्या है, तो पच्चीस हज़ार वर्ग किलोमीटर हो गया। ये परियोजना में जो दामोदर नदी है ये किस में जाके मिलती है, तो हुगली में मिलती है, ठीक है। चलिए तो अब इसको आगे बढ़ते हैं हम लोग और फिर अब थोड़ा सा डिटेल्स जानते हैं।
तो आप जानते होंगे कि अमेरिका की सबसे लंबी नदी जो है वह है मिसिसिपी मसूरी, ठीक है। अमेरिका की सबसे लंबी नदी मिसिसिपी मसूरी, और मिसिसिपी मसूरी की एक सहायक नदी है टेनेसी। समझ गए होंगे मैं क्या बताना चाह रहा हूँ, टेनेसी। तो दामोदर घाटी परियोजना जो है यह है जो इंस्पायर्ड है किससे है, तो टेनेसी नदी घाटी परियोजना, टेनेसी नदी घाटी परियोजना प्रोजेक्ट, हाँ परियोजना, और ये कहाँ की है, तो यूएसए है ना। इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट ये है कि दामोदर वैली कॉर्पोरेशन इंस्पायर्ड किससे, तो टेनेसी नदी घाटी परियोजना, और टेनेसी नदी घाटी परियोजना यूएसए की है, और ये टेनेसी रिवर जो है यह मिसिसिपी मसूरी की सहायक नदी है, और मिसिसिपी मसूरी जो है, चलिए इसको भी लिख लेते हैं, मिसिसिपी मसूरी रिवर जो है यह यूएसए की सबसे लंबी नदी है। चलिए ये भी हो गई यूएसए की सबसे लंबी नदी मिसिसिपी मसूरी, उसकी सहायक नदी टेनेसी, और टेनेसी में टेनेसी नदी घाटी परियोजना, और टेनेसी नदी घाटी परियोजना से ही समा से ही इंस्पायर्ड क्या है, तो दामोदर वैली कॉर्पोरेशन। तो चलिए आप दामोदर वैली कॉर्पोरेशन में पहुंचते हैं। तो बात दामोदर वैली कॉर्पोरेशन की क्यों हुई, तो यह है कि आखिर दामोदर वैली कॉर्पोरेशन की ज़रूरत ही क्यों आन पड़ी। तो इसका जो फर्स्ट एंड फॉरमोस्ट का क्या बोले थे, इसका था कि पहला जो महत्वपूर्ण उद्देश्य था वो था बाढ़ नियंत्रण। क्या था? बाढ़ नियंत्रण। ये बाढ़, चूँकि दामोदर नदी जो है यह छोटा नागपुर के पठार से निकलती है, जी हाँ, आप जानते हैं कहाँ, तो इसका उद्गम जो है दामोदर नदी का, चलिए यहाँ देख लेते हैं Damodar River का जो उद्गम है, आप जान रहे हैं दामोदर नदी का उद्गम हो गया कहाँ, चंदवा। चंदवा कहाँ है, तो टोरी। टोरी कहाँ है, तो लातेहार जिला। कहाँ, तो लातेहार जिला। चलिए लातेहार। अब क्या हो गया कि अब इतना तो आना ही आना है, जानना ही जानना है, लेकिन यह है ना कि चंदवा टोरी लातेहार, चंदवा जगह का नाम, टोरी उस ब्लॉक का, और लातेहार जिला का नाम। तो चलिए फिर इससे भी और और थोड़ा सा आगे बढ़ते हैं तो होता क्या है कि यह किससे हो गया, चलिए यहाँ देख लेते हैं। दो बात और पूछा जाता है, एक नेतरहाट, कभी कभी पूछ लेता है कि नेतरहाट पहाड़ी, अब नेतरहाट पहाड़ी किसका हिस्सा है, तो छोटा नागपुर, छोटा नागपुर पठार का हिस्सा। तो देखिए क्या क्या हो सकता है, Damodar River का उद्गम हो गया चंदवा टोरी लातेहार, और चंदवा टोरी लातेहार छोटा नागपुर पठारी क्षेत्र, उसमें ही है नेता नेतरहाट की पहाड़ी। तो मतलब दामोदर नदी का उद्गम नेतरहाट की पहाड़ी बोले तो सही, छोटा नागपुर का पठार बोले तो सही, लातेहार बोले तो सही, टोरी बोले तो सही, चंदवा बोले तो सही। हम बात कर रहे हैं दामोदर नदी की, ठीक है। चलिए तो दामोदर नदी की, तो दामोदर नदी बरसात के समय इतना ज़्यादा पानी इसमें आ जाता है कि ये तबाही मचा देता है। तो चूँकि झारखंड जो है, ये झारखंड हुआ और इसका फ्लो ऐसे है, ठीक है, टुवर्ड्स ईस्ट, तो फ्लो ऐसे है, ये पहुंच कहाँ रही है, वेस्ट बंगाल। और जो आप जान रहे हैं कि वेस्ट बंगाल में मैदानी इलाका ज़्यादा है और झारखंड में पहाड़ी इलाका ज़्यादा है, तो बरसात के समय जो ये वाटर कैरी करेगा तो कितना तेज़ी से जाएगा। देखिए डाउन स्ट्रीम इसका यही हो रहा है, तो कहाँ, तो वेस्ट बंगाल में। अब वेस्ट बंगाल में क्या होता था कि ये तबाही मचाता था, वेस्ट बंगाल में ये तबाही मचाता था। और जो तबाही मचता था वो किन ज़िलों में मचता था, और किन क्षेत्रों में मचता था। तो चलिए सबसे पहले देख लीजिए कि उस समय ज़िलों की बात करना उचित नहीं होगा, हम बात कर रहे हैं 1948 से पहले की। तो वेस्ट बंगाल की ओर जा रही है ज़्यादातर पानी, कहाँ, तो वेस्ट बंगाल। वेस्ट बंगाल क्या है, तो मैदानी भाग है। तो अब मैदानी भाग है तो प्रभावित सबसे ज़्यादा कौन हो रहा है, तो जो क्षेत्र प्रभावित हो रहा है वह है वर्धमान, ठीक है, वर्धमान क्षेत्र, ठीक है। प्रभावित कौन हो रहा है, जैसे आप देखेंगे कि अब झारखंड से जैसे दामोदर नदी पश्चिम बंगाल में इन करती है तो वो वर्धमान क्षेत्र होता है। और वर्धमान क्षेत्र उस समय काफ़ी बड़ा हुआ करता था, क्योंकि वर्धमान क्या था, वर्धमान राज्य था, वर्धमान राज्य, ठीक है। तो चिंता किसको होगी, वर्धमान राज को, क्योंकि दामोदर बहुत तेज़ी से अचानक पानी लेकर आ रही है और वर्धमान क्षेत्र को पूरा जलमग्न मतलब बाढ़ग्रस्त क्षेत्र बना दे रही है। तो स्वाभाविक है वर्धमान के राजा का चिंतित होना। और ये बात हो रही है 1947 से पहले की, ठीक है। तो 1947 से पहले हमारे यहाँ ब्रिटिश रूल, तो ब्रिटिश रूल में क्या हुआ कि ब्रिटिश रीजन में आया कि हाँ समस्या तो है, और इससे पहले एक प्रोजेक्ट जो टेनेसी रिवर प्रोजेक्ट था वो 1932 से ही आरंभ हो चुका था यूएस में, तो वो ऑलरेडी सक्सेसफुली रन कर रहा था। तो उस ओर भी तभी लिटरेसी इतना अच्छा हो गया था, और विशेषकर राजघराना या फिर ऊंचे पदों में आसीन लोगों को ये जानकारियाँ थी, तो वो जान रहे थे कि टेनेसी नदी घाटी जैसी कोई परियोजना है जो बहुत सफल हो चुका है। तो ऐसा ही ऐसा ही सोचा जाने लगा। अब क्या हुआ कि जो वर्धमान राज थे ये अंग्रेज़ों से संपर्क किए। अंग्रेज़ों से संपर्क करने के बाद उन्होंने ये बताया कि दामोदर जो रिवर है ये हमारे लिए बहुत बड़ी समस्या है, ठीक है। Damodar River जो है हमारे लिए बहुत बड़ी समस्या बन चुकी है और इतना तबाही जिसका वर्णन करना मुश्किल है, ठीक है। तो क्या होगा, ठीक है, इतनी तबाही कि दामोदर नदी दुख का कारण बन गया। सामान्यतः नदी क्या होता है, खुशहाली लाता है, लेकिन दामोदर नदी का तबाही दुख का कारण बन गया। कहाँ? तो वर्धमान क्षेत्र में। इसीलिए दामोदर को क्या बोला जाता है, SORROW OF BENGAL. हाँ, बंगाल का शोक बोला जाता है। अब क्या हुआ कि चूंकि इतना ज़्यादा परेशान, तो वर्धमान राजा ने सक्रियता दिखाई और अंग्रेज़ों से संपर्क किया। तो अंग्रेज़ों ने क्या किया कि 1943-44 में दामोदर नदी से जो बाढ़ हो रही थी, चलिए 1943-44 में क्या हुआ देखिए, दामोदर नदी से जो तबाही मच रही थी और वर्धमान के जो राजा थे उन्होंने अंग्रेज़ों को समझाया कि इससे बहुत नुकसान हो रहा है, सरकार को कुछ प्रयास करना चाहिए। तो अंग्रेज़ों ने क्या किया, ब्रिटिश गवर्नमेंट जो तभी भारत में राज कर रही थी, उन्होंने क्या किया कि उन्होंने दामोदर बाढ़ जांच समिति का गठन किया। क्या किया? दामोदर बाढ़ जांच समिति, दामोदर बाढ़ जांच समिति, मोस्ट इम्पोर्टेंट, कुछ भी गैर जरूरी नहीं बताया जाएगा, ठीक है, केवल जरूरी परीक्षा के दृष्टिकोण से जो महत्वपूर्ण है उसी को मैं शामिल करता हूँ। डिटेल्स ऐसा ज्ञान ऐसा नहीं जो बेकार चला जाए, ज्ञान ऐसा जो काम आए, इसीलिए मैं सिर्फ परीक्षा के दृष्टिकोण से जो महत्वपूर्ण बातें हैं उनको जरूर शामिल करूँगा, ठीक है। जैसे तो क्या होगा कि दामोदर बाढ़ जांच समिति कब बनी, 1943-44 में। अब जब जांच समिति बनी और इसका रिक्वेस्ट किसने किया था, तो वर्धमान के राजा ने किया था, ठीक है ना। किसने किया था, तो वर्धमान के राजा ने किया था। और वर्धमान के जो उस समय के राजा थे वो शिक्षित थे, शिक्षित और सक्रिय राजा थे, ठीक है। और इन्हें अंग्रेज़ों ने महाराजा धीराज की उपाधि भी दी थी। तो चलिए इनका नाम जान लेते हैं। तो ये वर्धमान के जो राजा थे इनका नाम था उदय चंद महाताबी, ठीक है। अब क्या हो गया देखिए, नाम तो हो गया उदय चंद महाताबी, ये हो गया राजा का नाम। कौन सा राजा, तो वर्धमान राज का राजा, ठीक है। इसको अंग्रेजों ने उपाधि दिया था महाराज धीराज बहादुर, ठीक है, ये उपाधि हो गया। चलिए बात हम हम लोग किसी कर रहे हैं तो वर्धमान राज की, वर्धमान राज की, वर्धमान राज उसके राजा महाराजा धीराज बहादुर उदय चंद महताबी, ठीक है। अब ये इम्पोर्टेंट क्यों हुआ, ये इसीलिए हुआ कि दामोदर, दामोदर बाढ़ जांच समिति जो 1943-44 में गठित किया गया था उसका अध्यक्ष किसे बनाया गया था, तो उसका अध्यक्ष बनाया गया था किसे? उदय चंद महाताबी को। और ये उदय चंद महाताबी कौन थे? तो ये थे वर्धमान राज्य के तत्कालीन राजा। ठीक है, ये जानना बहुत इंपॉर्टेंट, बहुत इंपॉर्टेंट क्या तो ये है कि दामोदर बाढ़ जांच समिति कब बनी? 1943-44। इस जांच समिति के अध्यक्ष कौन थे? तो महाराजा धीराज उदय चंद महाताबी। ठीक है, चलिए अब आगे बढ़ते हैं। तो अब क्या हुआ कि चूंकि ये तो राजा थे, इनको अध्यक्ष बना दिया गया, लेकिन ये जांच समिति है तो इसमें एक्सपर्ट होना चाहिए, किसी एक्सपर्ट को तो लाना ही लाना है। तो एक्सपर्ट के रूप में एक सदस्य की नियुक्ति होती है। ये विद्वान सदस्य और कोई नहीं, डॉक्टर मेघनाथ शाह। ठीक है, जो सदस्य नियुक्त हुए इसी दामोदर बाढ़ जांच समिति के महत्वपूर्ण सदस्य किसे नियुक्त किया गया? तो सदस्य जो नियुक्त हुए उनका नाम था डॉक्टर मेघनाथ शाह। डॉक्टर मेघनाथ शाह। ठीक है, अब मेघनाथ शाह अध्यक्ष, ये एक्सपर्ट, मेघनाथ शाह अध्यक्ष सदस्य बने और ये एक्सपर्ट थे। ये क्या किए, इन्होंने टेनेसी रिवर प्रोजेक्ट जो यूएस में मिसिसिपी मसूरी की सहायक नदी टेनेसी में जो बहुउद्देश्य नदी घाटी परियोजना आरंभ हुई थी और सफलता से चल रही थी, उसी की तरह इन्होंने कहा कि दामोदर नदी में भी वैसा ही प्रोजेक्ट होना चाहिए। मतलब दामोदर वैली कॉरपोरेशन का फाउंडेशन रखने वाला या उसका सोच कॉन्सेप्ट देने वाला कौन हुआ? चलिए कौन? तो डॉक्टर मेघनाथ शाह। डॉक्टर मेघनाथ शाह ने कहा कि टेनेसी नदी घाटी जैसा क्या होना चाहिए? तो दामोदर घाटी निगम टेनेसी नदी घाटी जैसा ही होना चाहिए। इससे क्या होगा कि बाढ़ नियंत्रण भी होगा और ये बहुउद्देशीय परियोजना भी होगी। ठीक है, यहाँ तक समझ में आ गया। चलिए अब आगे बढ़ते हैं, थोड़ा सा जगह निकालना पड़ेगा नहीं, चलिए इधर लिखते हैं। अब क्या हो गया कि एक सदस्य भी नियुक्त हो गया। सदस्य जो है वो एक्सपर्ट, सदस्य ने क्या सलाह दिया? तो सदस्य ने सलाह दिया कि नहीं, टेनेसी नदी घाटी जैसी परियोजना होनी चाहिए दामोदर में भी। ठीक है, अब ये जो एडवाइस दिया उस समय जो ब्रिटिश गवर्नमेंट था उसको लगा कि क्या होना चाहिए या नहीं होना चाहिए। अब क्या हुआ कि ये दामोदर जांच समिति का जो एडवाइस आया, एडवाइस कौन दिया? तो एडवाइस दिया डॉक्टर मेघनाथ शाह। मेघनाथ शाह ने क्या सिफारिश किया? सिफारिश किया कि टेनेसी नदी घाटी परियोजना जैसा, टेनेसी नदी घाटी परियोजना जो है वैसा ही यहाँ भी होना चाहिए। मतलब टेनेसी नदी घाटी परियोजना जैसा क्या होना चाहिए? दामोदर नदी घाटी परियोजना। ठीक है, अब देखिए ये दामोदर नदी घाटी परियोजना के बारे में बात रखने वाला कौन हुआ, तो डॉक्टर मेघनाथ शाह। डॉक्टर मेघनाथ शाह ने क्या सिफारिश किया कि टेंसी नदी घाटी परियोजना की जैसा ही दामोदर नदी घाटी परियोजना होना चाहिए। अब ब्रिटिश गवर्नमेंट की चिंता स्वाभाविक है, क्योंकि वो चाह रहा था कि सही में इसका निदान हो, ईमानदारी से वो चाह रहे थे कि इसका निदान हो, इसीलिए उन्होंने ये कमेटी बनाई थी दामोदर बाढ़ जांच समिति उन्नीस सौ तैंतालीस चवालीस में महाराजा धीराज बहादुर उदय चंद महताबी की अध्यक्षता में। और इसके सिफारिश पर उन्होंने क्या किया कि उस समय के जो चीफ इंजीनियर थे, चीफ इंजीनियर कहाँ के, तो उस समय ब्रिटिश पीरियड में जो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के जो ब्रिटिश पीरियड में गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के जो चीफ इंजीनियर थे, चीफ इंजीनियर जो चीफ इंजीनियर थे उनको क्या कहा, उनको कहा कि क्या वाकई दामोदर घाटी प्रोजेक्ट टेंसी नदी घाटी जैसी कोई प्रोजेक्ट बनाने की आवश्यकता दामोदर नदी में है। इसके लिए उन्होंने चीफ इंजीनियर को कहा कि आप वास्तविकता की जांच करें। और ये चीफ इंजीनियर थे, ये इनका नाम था बदरुद्दीन, मोहम्मद बदरुद्दीन। मतलब क्या हो गया कि बदरुद्दीन, अब क्या हमारे पास आ गया, अब आया मोहम्मद बदरुद्दीन। ये कौन, तो ये चीफ इंजीनियर किसके, इंडिया गवर्नमेंट के। और ये ये इसको की क्या जिम्मेदारी दी गई, तो इसको जिम्मेदारी दी, दी गई कि क्या दामोदर नदी में टेंसी घाटी जैसी कोई प्रोजेक्ट होनी चाहिए। मोहम्मद बदरुद्दीन चीफ इंजीनियर कब के, तो उस समय दामोदर बाढ़ जांच समिति जब गठन हुई थी और उसके एक सदस्य डॉक्टर मेघनाथ शाह ने जो रिकमेंडेशन किया था, उस समय वो चीफ इंजीनियर थे। उन्होंने क्या किया कि इन्होंने रिकमेंडेशन जो दिया, अब देखिए अब आया वैधानिक बात, अब तक ये स्टोरी थी, अब जो रिकमेंडेशन आ रहा है तो देख लीजिए। चलिए, चीफ इंजीनियर जो बदरुद्दीन, उन्होंने रिकमेंड किया कि नहीं, तो दामोदर बाढ़ जांच समिति के जो सदस्य डॉक्टर मेघनाथ शाह ने कहा वो सही है, और इसीलिए दामोदर नदी में क्या होनी चाहिए, तो दामोदर नदी में भी दामोदर घाटी परियोजना होनी चाहिए टेंसी नदी घाटी परियोजना के जैसी। ठीक है, अब क्या था, अब था कि वो ब्रिटिश पीरियड था। अब ब्रिटिश पीरियड में क्या हुआ कि दामोदर जो नदी, दामोदर बराकर को लेकर था, चलिए बराकर और दामोदर प्लस दामोदर, ठीक है, दामोदर, दामोदर नदी हो गई। अब ये उस समय कहाँ था, उस समय ये दोनों नदी स्थित थी बिहार, ठीक है, बिहार में 1948 से पहले की बात हो रही है, बिहार में। अब इसका क्या था कि प्रभावित कौन हो रहा था, सबसे ज़्यादा जो प्रभाव हो रहा था, प्रभावित पश्चिम बंगाल, ठीक। अब देखिए क्या दिक्कत है, बिहार स्टेट में ये दोनों नदियाँ और पश्चिम बंगाल, SORROW OF BENGAL कहते थे Damodar River को, पश्चिम बंगाल ज़्यादा प्रभावित। यहाँ एक तीसरा पक्ष भी है, तीसरा पक्ष कौन होगा? तो तीसरा पक्ष है उस समय का इंडियन गवर्नमेंट, मतलब ब्रिटिश पीरियड का इंडियन गवर्नमेंट, ठीक है। तीसरा पक्ष क्या हो गया? इंडिया, मतलब केंद्र सरकार, ठीक है, 1948 से पहले केंद्र सरकार। तो अब क्या हुआ कि दामोदर घाटी निगम जैसी कोई परियोजना अगर आरंभ करना है तो तीनों की सहमति आवश्यक है, ठीक है, तीनों की सहमति आवश्यक है और तीनों मिलकर ही संयुक्त रूप से ये काम को कर सकते हैं। तो इसके लिए क्या होगा कि नहीं, कानून बनाना पड़ेगा, ठीक है, कानून बनाना पड़ेगा। तो कानून कहाँ बनेगा? तो कानून बनेगा, चूँकि आप जानते हैं कि जब राज्यों के बीच की कोई बात हो, ठीक है, तो उसमें सर्वे सर्वा कौन हो जाता है? केंद्र हो जाता है। वर्तमान संविधान को हम लोग जब देखेंगे तो सारा कुछ मिलेगा। तो दो राज्यों के बीच की बात है तो ये केंद्र की भूमिका ज़्यादा बढ़ गई और केंद्र ने यह निर्णय लिया कि नहीं, हम कानून बनाएंगे। और कानून क्या बनाना है, तो केंद्रीय विधानमंडल में कानून बनाने की बात आई। किसके द्वारा? केंद्रीय विधानमंडल। केंद्रीय विधानमंडल वर्तमान में संसद समझ सकते हैं, अभी का संसद विधानमंडल, बात 1947 से पहले की हो रही है। केंद्रीय विधानमंडल, ठीक है, तो केंद्रीय विधानमंडल में कानून बनाना होगा। ये प्रक्रिया चल ही रही थी और धीरे धीरे क्या हुआ कि नहीं, इसमें सहमति बनी कि नहीं कानून बनना चाहिए, और इसमें तीनों तैयार हो गए, बिहार भी, पश्चिम बंगाल भी और सरकार भी तैयार हो गई। तो क्या हुआ कि एक अधिनियम बनाया गया, ठीक है, और इसका नाम रखा गया दामोदर घाटी अधिनियम, ठीक है, एक अधिनियम बना जिसका नाम रखा गया दामोदर घाटी अधिनियम, दामोदर घाटी अधिनियम अधिनियम। और इसको केंद्रीय विधानमंडल 27 मार्च 1948 को पारित किया। कब किया? मोस्ट इंपॉर्टेंट बात है ये सब, 27 मार्च 1948 कब पारित हो रही है? 27 मार्च 1948 को, ठीक है। कब पारित हुई? तो 27 मार्च 1948 को। अब जब पारित हुई तो पारित होने में क्या होता है कि इसको एक नंबर मिलता है, ठीक है, तो जो संख्या मिला है इसको, इसका नाम हो गया क्या? देखिए पारित होने के बाद क्या नाम मिला इसका? दामोदर घाटी अधिनियम संख्या चलिए देख लीजिए क्या हो गया कि दामोदर घाटी अधिनियम संख्या कितना हो गया, चौदह। मोस्ट इम्पॉर्टेंट है, कुछ भी जाया नहीं जाएगा, इससे जुड़ा हुआ कोई भी सवाल छूट ही नहीं सकता। अगर आप डिटेल्स में ध्यान से देख रहे हैं तो कुछ भी नहीं इससे बाहर हो ही नहीं सकता। लगभग इसके सभी महत्वपूर्ण पहलुओं को इसमें शामिल कर लिया गया है। तो क्या हो गया, दामोदर घाटी अधिनियम संख्या चौदह कब पारित हुई, तो सत्ताईस मार्च उन्नीस सौ अड़तालीस को। कहाँ पारित हुई, तो केंद्रीय विधानमंडल में। और ये अधिनियम संख्या को स्वीकृति कौन देगा, जानते हैं अभी राष्ट्रपति। तो उस समय कौन दिए होंगे, नाइनटीन फोर्टी एट की बात है, तो उस समय गवर्नर जनरल, ठीक है। और ये गवर्नर जनरल कौन थे, प्रथम भारतीय गवर्नर जनरल याद होगा आप लोगों को, चक्रवर्ती राजा गोपालाचारी, चक्रवर्ती राजा गोपालाचारी, राजा गोपालाचारी। चलिए सारा सवाल आ रहा है। अब क्या हो गया, केंद्रीय विधानमंडल दामोदर घाटी अधिनियम कब पारित, सत्ताईस मार्च उन्नीस सौ अड़तालीस को। और इसे, इस अधिनियम का संख्या क्या था, दामोदर घाटी अधिनियम संख्या चौदह। और उस समय इसको अंतिम रूप से जो कानून बना तो किसके हस्ताक्षर से बनेगा, तो यह बना चक्रवर्ती राजा गोपालाचारी, जो उस समय के गवर्नर जनरल ऑफ इंडिया थे, नाइनटीन फोर्टी एट। ठीक है, ये पारित हो गई। अब हुआ बात, बात आगे बढ़नी चाहिए। अब तो सारा जो प्रक्रिया था वो पूरी हो गई। तो चलिए अब बात कर लेते हैं कि इसमें कौन से कौन से डैम बने, कम बने, कौन सा महत्वपूर्ण डैम है, कौन सा सहायक डैम है। ठीक है, सब कुछ को हम लोग देख लेंगे, अब तेज़ी से देखते हैं। चलिए चलिए अब देखेंगे हम लोग इस किसको, तो डैम्स को देखेंगे। तो चलिए एक रिवर यहाँ से निकाल लेते हैं, ठीक है, और एक रिवर आएगी यहाँ से, जान ही रहे हैं, और चली गई कहाँ, हुगली। चलिए यहाँ कहाँ आके मिल रही है, तो हुगली में ये रिवर हो गई हुगली। ठीक है, अभी तुरंत समझ में आ जाएगा, ये रिवर हो गई हुगली। ठीक है, ये जो रिवर आ रही है ये क्या है, तो ये है दामोदर। और ये जो रिवर है ये रिवर बराकर। ठीक है, अब चलिए देख लेंगे हम लोग इसके किसको, तो इसको इसको जो हम लोग देखेंगे तो इसमें देखेंगे कौन से कौन से डैम्स हैं, इंपॉर्टेंट डैम्स क्या है, डैम्स डिटेल्स, फिर इसमें थर्मल पावर या फिर हाइड्रल प्रोजेक्ट क्या है, सबको देख लेंगे ना हम लोग, बहुत ही तेज़ी से देखते हैं। चलिए ना, सिर्फ तो समझना है। तो सबसे पहले तो आप जान ही रहे हैं कि दामोदर वैली प्रोजेक्ट में जो महत्वपूर्ण रिवर कौन सा हो गया, तो बराकर नदी और दूसरा दामोदर नदी। ये बराकर जो है ये कहाँ से, तो ये तिलैया कोडरमा, ठीक है। और दामोदर कहाँ से, तो लातेहार, कहाँ से, तो हम लोग देखे तो चंदवा टोरी लातेहार, ठीक है। चलिए ये दो रिवर मोस्ट इंपॉर्टेंट रिवर हो गई। फिर ये कहाँ कहाँ मिल रही है, हुगली में। हुगली में इसमें हुगली में मिलने से पहले कुछ और नदियाँ मिलती हैं। अब चलिए बात कर लेते हैं कि ये जो प्रोजेक्ट है दामोदर वैली प्रोजेक्ट, तो आप जानते हैं ये जो प्रोजेक्ट है ये पूरा एरिया कितना एरिया है आप जान रहे हैं इसको, ये है पच्चीस हज़ार वर्ग किलोमीटर। पहले ही मैंने बताया था पच्चीस हज़ार वर्ग किलोमीटर क्षेत्र, इसका संपूर्ण क्षेत्रफल, वाइड एरिया, ठीक है। अब इसमें क्या है ना, जानते हैं ये तो संयुक्त प्रोजेक्ट है, तो ये एक्चुअली इस, इसका ऑनर है सेंट्रल गवर्नमेंट, लेकिन प्रोजेक्ट किस किस स्टेट में है, तो 2000 के बाद से इसको झारखंड कीजिए, तो झारखंड, बिहार और सेंट्रल गवर्नमेंट, तीन पार्टी इसका। अब क्या हो गया, झारखंड में क्या है देख लीजिए, यहाँ यहीं देखिए फट से, ये जो एरिया है इसमें देखिए झारखंड डिटेल्स हमारा झारखंड ही रहेगा, लेकिन पश्चिम बंगाल को नहीं छोड़ेंगे, इसके लिए वो इम्पोर्टेंट है पश्चिम बंगाल, ठीक है। झारखंड का आठ जिला इससे लाभान्वित हो रहा है, जबकि पश्चिम बंगाल का पाँच जिला, ठीक है। क्या हो गया, झारखंड का आठ जिला, पच्चीस हज़ार वर्ग किलोमीटर क्षेत्रफल में झारखंड के कितने जिले लाभान्वित होने हो रहे हैं, तो आठ जिला, और पश्चिम बंगाल के कितने, तो पाँच जिले, ठीक है। और एरिया हो गया पच्चीस हज़ार वर्ग किलोमीटर। चलिए अब डैम्स की बात कर लेते हैं। तो आप जान ही रहे हैं सबसे पहले यहीं पे यहीं पे जो डैम है, ठीक है, पहला जो डैम है वो क्या हो गया, तो ये हो गया तिलैया। ये लिखते हैं ना, दूसरा कलर से लिखना चाहिए नहीं, चलिए इसी से लिखते हैं तिलैया, तो सब डिटेल्स आएगा तिलैया। फिर यहाँ बाल पहाड़ी, ठीक है, और ठीक यहाँ ये हो गया हीरो डैम मैथन। चलिए अब इससे कुछ समझ में आ रहा होगा, आया होगा ना। चलिए तो इसमें जो समझ में आया वो ये है कि जो तिलैया डैम, बाल पहाड़ी और मैथन किस रिवर में, मोस्ट इंपॉर्टेंट, बार बार कंफ्यूजन। दामोदर वैली कॉर्पोरेशन नदी का नाम गलती से दामोदर नहीं लिखना है, किसको दामोदर लिखना और किसको नहीं लिखना ये जानना ज़्यादा जरूरी है। तो इसलिए मैंने पहले फोकस क्या किया, फोकस किया बराकर रिवर में जो डैम्स है, बराकर में तिलैया, ठीक है। चलिए नंबरिंग कर लेते हैं, वन टू थ्री। बराकर में डैम्स क्या हो गया? तिलैया, ठीक है। दूसरा डैम कहाँ? बाल पहाड़ी, और तीसरा मैथन। अब चलिए, जब बराकर बराकर नदी की बात हो गई तो चलिए Damodar River का डैम्स की को ही देख लेते हैं तेज़ी से, है ना। तो चलिए इसमें क्या देखना है, तो इसमें देखिए है इसकी एक सहायक नदी है, ठीक है, सहायक नदी है कोनार, नदी का नाम है कोनार, और इसमें जो डैम बना हुआ है इसका नाम भी है कोनार डैम, ठीक है, कोनार। हम बात कर रहे हैं डैम्स की, ठीक है, बांध कोनार डैम, ठीक, पहला हो गया कोनार। इसके बाद देखिए कि इसमें जो और डैम्स आएंगे तो ये डैम्स कौन से होंगे। एक और डैम है और उसका नाम है बोकारो, इसका नाम बोकारो, ठीक है। बोकारो नदी का नाम है, दामोदर की सहायक नदी है, इसलिए डैम का नाम भी बोकारो हो गया, ठीक है। ये दोनों दामोदर की सहायक नदी में, ये दोनों दामोदर की सहायक नदी में, ठीक है। अब हम लोग आगे बढ़ते हैं और चलिए देख लेते हैं Damodar River में जो मेन डैम बना हुआ है, ठीक है। तो अब एक देखेंगे अय्यर और एक बेरमो। तो बेरमो बांध जो है ये बोकारो डिस्ट्रिक्ट, ठीक है, इस बांध का नाम है बेरमो, ठीक, और यहाँ पे है अय्यर, Aiyar dam, ठीक है, ये हो गया अय्यर। चलिए तो अभी हम लोग नंबरिंग कर लेते हैं फट से। चलिए तीन हो गया था, हाँ, अब यहाँ देखिए इसको चार, ये पाँच, ये छः, ये सात। लेकिन आप जानते हैं Damodar Valley कॉरपोरेशन में जो रिवर ये डैम है वो डैम की संख्या कितनी है, बांध की संख्या कितनी है? बांध की संख्या है आठ। मोस्ट इंपॉर्टेंट, बांध की संख्या आठ। हमारे मैप में क्या दिख रहा है? बराकर रिवर में तिलैया, बाल पहाड़ी, मैथन, और दामोदर में क्या दिख रहा है? तो कोनार, बोकारो, अय्यर और बेरमो। तो इसका मतलब कोई डैम छूट रहा है, और जो डैम छूट रहा है वो है मोस्ट इंपॉर्टेंट डैम, जी हाँ। और वो उस डैम का नाम क्या है, पहले देख लीजिए लोकेशन उसका। तो ये डैम देखिए वहाँ दिख रहा है जहाँ पे क्या है कि बराकर और दामोदर दोनों आकर मिल रही है, और बराकर और दामोदर जहाँ मिल रही है और जो डैम बन रहा है उसी डैम का नाम है पंचेत। क्या नाम है? पंचेत। पंचेत राज हुई हुआ करता था धनबाद में, ठीक है, पंचेत, ठीक है। तो अब कितना बांध हो गया टोटल? आठ। चलिए बांध से जुड़ा हुआ कंफ्यूजन दूर कीजिए। सबसे पहले चलिए बात कर लेते हैं बराकर रिवर में बांध कौन सी हुई, तो तिलैया, बाल पहाड़ी, मैथन, ठीक है। फिर Damodar River में कोनार, बोकारो, अय्यर, बेरमो, और दामोदर और बोकारो जहाँ मिलती है, दामोदर और बराकर रिवर जहाँ मिलती है वहाँ Panchet dam. तो इस तरह क्या हो गया, कुल बांध की संख्या आठ हो गई। अभी बांध को भी दिखाएंगे कि कब कब कौन सा डैम बना है, ठीक है। तो चलिए उसको भी देख लेते हैं। तो चलिए ये जो डैम बन रहा है दामोदर वैली कॉरपोरेशन में, तो इसका जो सबसे पहला डैम बना था 1953 में, कौन बना था? यह बना था तिलैया। तिलैया कब बना था? तो तिलैया बना था 1953 में, जबकि कोनार बांध है, कोनार बांध बना था 19, देखिए याद करना आसान है, 1955, ठीक है। ये तिलैया बांध कब बन रहा है? देखिए तिलैया बांध 1953 और कोनार बांध 1955 और फिर मैथन 58, मैथन 1958 और जो पंचेत है 1959, ठीक है। और अय्यर बांध जो है, यहाँ अय्यर बांध में Aiyar dam है और डैम में जो रिजर्वायर है, रिजर्वायर में क्या है, रिजर्वायर क्षेत्र का जो नाम है जहाँ पानी स्टोर हो रहा है बहुत ज़्यादा, उसको हम लोग क्या कहते हैं, हम लोग कहते हैं Tenughat dam, तेनुघाट रिजर्वायर, ठीक है, Tenughat dam, ठीक है। तो यहाँ पे जो है वो ये कब बना था? तो ये बना था 1962। कब? 1962। चलिए अब देखिए यहाँ समझ में आ रहा होगा कि देखिए अगर क्या क्या पूछा जा सकता है, तो सबसे पहले तो इस देख लेते हैं बराकर नदी में तिलैया, बाल पहाड़ी, मैथन, फिर Damodar River में कोनार, बोकारो, अय्यर, बेरमो। चलिए साल वाइज देख लेते हैं। तो बराकर नदी सबसे पहले कौन सी बनी? तिलैया 1953, इसके बाद कोनार 1955, फिर बात करेंगे मैथन 1958 और पंचेत 1959। तो चलिए इसमें है जो डैम्स बने हैं, आठ डैम्स हैं, आठ बांध, और आठ बांध को क्लासीफाइड भी किया गया है। चलिए क्लासीफाइड कैसे किया गया, तो एक मुख्य बांध, इस परियोजना का मुख्य बांध और इसका सहायक बांध, सहायक बांध, चलिए सहायक बांध, देखिए सारा कुछ क्लियर होता जाएगा। तो आठ बांध, मुख्य बांध और सहायक बांध, ये आठ बांध में जो मुख्य बांध है, मुख्य बांध कौन से कौन से हैं, चलिए तो तिलैया बताते चलिए कब बना था, तो 1953। फिर क्या होगा मुख्य बांध में, तो कोनार, ये कब, 1955। फिर चलिए बात करते हैं मैथन कब बना, तो 1958। पंचेत 1959, जिसका साल पूछता है उसी का साल लिख रहे हैं, इसका पूछा जा चुका है इसलिए इसको जानना जरूरी है, कभी भी पूछा जा सकता है, ठीक है। इसके बाद सहायक बांध, तो सहायक बांध में चलिए देख लेते हैं तो क्या हो जाएगा, बोकारो, अय्यर, इसके बाद बेरमो, सब डैम का नाम बेरमो और बाल पहाड़ी, चलिए ठीक है, बाल पहाड़ी। अब चलिए देख लेते हैं, एक बार जिला जान लेते हैं। तो तिलैया जो है, तिलैया, तिलैया कहाँ? तो कोडरमा। कहाँ? कोडरमा। चलिए शॉर्टकट लिख देते हैं ना, कोडरमा। तिलैया कहाँ? कोडरमा। कोनार हजारीबाग। मैथन कहाँ? धनबाद। पंचेत धनबाद। चलिए बोकारो बांध हजारीबाग। अय्यर बोकारो। बेरमो बोकारो। चलिए बाल पहाड़ी गिरिडीह। इस तरह हम अभी किसको देखें तो आठ बांध जो उसमें मुख्य बांध और सहायक बांध को, ठीक है। तो मुख्य बांध कौन सा कौन सा हो गया देख लिया, और सहायक बांध कौन सा कौन सा हो गया जिला के साथ अभी हम इसको देखे हैं, ठीक है। दामोदर वैली कॉरपोरेशन में अब हम देख लिए आठ डैम को, तो डैम तो बन गया। चलिए अब डैम से और क्या क्या हो सकता है, तो डैम से हो सकता है क्या कि thermal power, hydro electric power, और आजकल जो प्रचलन में है वो क्या है कि जो डैम होता है रिजर्वायर, उसके ऊपर सोलर प्लेट लगाकर सोलर एनर्जी भी जनरेट किया जाता है। तो इस तरह हम देख रहे हैं क्या कि दामोदर वैली कॉरपोरेशन में hydel power project, thermal power project और सोलर पावर प्रोजेक्ट तीनों ही संयुक्त रूप से काम में लाया जा रहा है, जो कि अत्यंत ही महत्वपूर्ण पहलू है इस दामोदर वैली कॉरपोरेशन का। तो चलिए अब सबसे पहले हम लोग बात किसकी करेंगे, तो हम लोग बात कर लेंगे हाइड्रल प्रोजेक्ट्स की। दामोदर वैली कॉरपोरेशन के अंदर चलिए सबसे पहले बात कर लेते हैं। जब पावर जनरेशन की बात हो रही है तो सबसे पहले बात हम लोग करेंगे हाइड्रो इलेक्ट्रिक पावर प्रोजेक्ट। जी हाँ, जल विद्युत केंद्र की। तो जल विद्युत केंद्र जो है वो दामोदर वैली कॉरपोरेशन में तीन है, ठीक है, और तीनों ही झारखंड में आता है। पश्चिम बंगाल में कोई भी जल विद्युत केंद्र दामोदर वैली कॉरपोरेशन के अंदर नहीं आता है। इसका कुल जो पावर जनरेशन कैपेसिटी है वह है वन फोर्टी सेवन मेगावाट, एक सौ सैंतालीस मेगावाट। लेकिन एक बात मैं बता दूं कि आप अगर इसका वेबसाइट देखेंगे तो ये one forty three point nine megawatt दिखाता है। क्या होता है कि जल विद्युत केंद्र में पानी के ऊपर बहुत निर्भर करता है इसका उत्पादन क्षमता, इसलिए उत्पादन क्षमता इसका घट बढ़ सकता है, लेकिन ये मैक्सिमम 147 मेगावाट ही होता है। तो चलिए देख लेते हैं, सबसे पहला जो है वह कहाँ है, तो तिलैया में है। फिर दूसरा जो है वह मैथन में है, और तीसरा जो है पंचेत में है। और जो इसका एक इम्पॉर्टेंट बात याद रखिए कि भारत का पहला भूमिगत जल विद्युत केंद्र जो स्थापित किया गया था वह मैथन था। चलिए मोस्ट इम्पॉर्टेंट बात, भारत का पहला भूमिगत जल विद्युत केंद्र कहाँ था? मैथन में। भूमिगत जल विद्युत केंद्र मैथन में। लेकिन दामोदर वैली कॉरपोरेशन के अंदर जो पावर जनरेशन हो रहा है वह 147 मेगावाट का है। लेकिन झारखंड का सबसे बड़ा जल विद्युत प्रोजेक्ट स्वर्ण रेखा नदी में रांची के पास गेतलसूद में, जिसका जो पावर जनरेशन कैपेसिटी है वह 130 मेगावाट है। जी हाँ, पैंसठ पैंसठ मेगावाट का दो टरबाइन लगा हुआ है और ये झारखंड का सबसे बड़ा जल विद्युत केंद्र है। चलिए फिर अब बात कर लेते हैं हम लोग किसकी, तो थर्मल पावर प्रोजेक्ट्स की, मतलब कि ऐसे प्रोजेक्ट्स जो सबसे पॉपुलर है। ठीक है, तो चलिए अब आगे बढ़ते हैं और देखते हैं किसको, तो थर्मल पावर प्रोजेक्ट को, कि दामोदर वैली कॉरपोरेशन के अंदर कहाँ कहाँ थर्मल पावर प्रोजेक्ट लगा है और इसका जो कुल पावर जनरेशन कैपेसिटी है वह क्या है। बात थर्मल पावर प्रोजेक्ट का किसमें, तो दामोदर वैली कॉरपोरेशन में। ठीक है, तो चलिए इसका जो कुल उत्पादन क्षमता है वह देख लीजिए, तो वह है नौ हज़ार दो सौ अंठानवे मेगावाट, मतलब लगभग दस हज़ार मेगावाट हुआ है ना। चलिए ठीक है, फिर अब आगे देखेंगे हम लोग मैप में कि कहाँ कौन सा कौन सा थर्मल पावर प्रोजेक्ट है जो कि झारखंड में है, चूँकि अभी हमारा फोकस क्या है झारखंड, दामोदर वैली कॉरपोरेशन के अंदर हम फोकस कर रहे हैं झारखंड में, लेकिन थर्मल पावर प्रोजेक्ट की जब बात आएगी तो हम पश्चिम बंगाल को भी देखेंगे। चलिए सबसे पहले बात कर लेते हैं किसकी, तो पहला क्या हो गया, कोडरमा। जी हाँ, हम तिलैया नहीं बोल रहे, कोडरमा थर्मल पावर प्रोजेक्ट। ठीक है, चलिए अब आगे बढ़ेंगे तो जो दूसरा पावर प्रोजेक्ट मिलेगा वह है मैथन, मैथन पावर प्रोजेक्ट। ठीक है, ये थर्मल पावर प्रोजेक्ट। फिर आगे बढ़ेंगे तो देखिए अब हम लोग को बोकारो के पास एक जगह मिलता है, ट्रेन से गुजरेंगे तो दिखेगा चंद्रपुरा, ये थर्मल पावर प्रोजेक्ट दिखाई भी देता है। ठीक है, तो ये हो गया चंद्रपुरा थर्मल पावर प्रोजेक्ट, ये भी किसके अंदर, तो दामोदर वैली कॉरपोरेशन के अंदर। और फिर बोकारो में जो है, बोकारो में तीन थर्मल पावर प्रोजेक्ट, ठीक है, बोकारो में तीन थर्मल पावर प्रोजेक्ट है। चलिए इसका डिटेल्स भी जानेंगे, ये क्योंकि ये बोकारो स्टील सिटी के लिए ये पावर देती है। ठीक है, चलिए तो देख लेते सबसे पहले कोडरमा, फिर मैथन, चंद्रपुरा और बोकारो। ठीक है, तो बोकारो में जो तीन थर्मल पावर प्रोजेक्ट है, मैंने बोकारो में तीन थर्मल्स है, और ये किसके लिए है, तो ये जो बोकारो में स्टील प्लांट है उसको पावर सप्लाई करती है। चलिए मोस्ट इंपॉर्टेंट बात एक और जान लीजिए कि बोकारो स्टील प्लांट को जो पानी मिलता है ना वो Garga dam से मिलता है। ठीक है, ये पूछा हुआ सवाल है, इसीलिए मैं यहाँ बता दे रहा हूँ। तो चलिए बोकारो स्टील प्लांट के लिए हो गया कौन सा, तो बोकारो थर्मल से मिलता है। ठीक है, तो चलिए अब आगे बढ़ जाते हैं हम लोग। तो अभी हम किसको देखें, तो अभी झारखंड को देखें। 2021 में DVC और एसजीवीएन सतलुज जल विद्युत निगम के बीच एक समझौता हुआ, जिसके तहत जान रहे हैं 2000 मेगावाट का सोलर एनर्जी प्लांट भी DVC के अंदर लगाया जा रहा है। ठीक है, चलिए अब आ जाते हैं ताप विद्युत केंद्र पश्चिम बंगाल। तो ताप विद्युत केंद्र पश्चिम बंगाल है रघुनाथपुर। जी हाँ, ये सबसे पहले ये कहाँ है, तो ये पुरुलिया में है। फिर बात कर लेंगे हम लोग बांकुरा थर्मल की। ठीक है, और फिर अंत में हम लोग किसको देखेंगे, तो देखेंगे हम लोग दुर्गापुर थर्मल पावर प्रोजेक्ट। तो चलिए एक बात और जान लीजिए, दुर्गापुर थर्मल पावर प्रोजेक्ट जो है यहीं पे दुर्गा बराज भी है, और दुर्गा बराज जानते हैं 1955 में ही बना था, और दुर्गा बराज के बाद ही दामोदर मैदानी इलाके में जाती है। तो चलिए आप फोकस करते हैं दुर्गापुर थर्मल पावर की। तो दुर्गापुर थर्मल पावर प्रोजेक्ट जो है ये दुर्गापुर स्टील प्लांट के लिए एनर्जी देती है, और दुर्गापुर स्टील प्लांट के साथ मिलकर ही इसका दो थर्मल पावर प्रोजेक्ट यहाँ काम करती है। चलिए ठीक है, तो इस तरह हम लोगों ने किसको देखा, तो दामोदर वैली कॉरपोरेशन को डिटेल्स में देखा। इस दामोदर वैली कॉरपोरेशन से जुड़ा हुआ कोई भी सवाल इससे बाहर पूछे नहीं जाएंगे और इससे जुड़ा हुआ जो आंसर है, अगर आप रिटन एग्जाम दे रहे हैं मेंस के लिए, तो उसके लिए बहुत ही उपयोगी डेटा विथ मैप के साथ आपको मिल रहा है। अंत में DVC के अंदर एक सॉइल कंजर्वेशन इंस्टीट्यूट भी है। जी हाँ, मृदा संरक्षण एवं प्रशिक्षण संस्थान, जो कि हजारीबाग में है, मोस्ट इंपॉर्टेंट है। मृदा संरक्षण एवं प्रशिक्षण संस्थान DVC के अंदर है और यह कहाँ है, तो हजारीबाग में है। ठीक है, चलिए इस तरह हम लोगों ने किसको देखा, दामोदर वैली कॉरपोरेशन को इन डिटेल्स। ठीक है, DVC के अंदर जो आठ बांध बना हुआ है उसमें से सबसे ऊंचा जो है वो छप्पन मीटर हाइट मैथन का है और सबसे लंबा बांध भी मैथन है जो 4.3 किलोमीटर 4.3 किलोमीटर लंबी है। ठीक है, और आप जानते हैं कि भारत का पहला भूमिगत जल विद्युत केंद्र मैथन में ही स्थापित हुआ था और दामोदर वैली कॉरपोरेशन के अंदर जो सबसे बड़ा जल विद्युत केंद्र है वह पंचेत है। जी हाँ, मैथन नहीं पंचेत है। चलिए अब बात कर लेते हैं कि दामोदर नदी पे दो अन्य थर्मल पावर प्रोजेक्ट है, ठीक है, लेकिन वो इस दामोदर वैली कॉरपोरेशन का हिस्सा नहीं है। ये जानना बहुत ही इम्पोर्टेंट है कि दामोदर वैली कॉरपोरेशन के अंदर जो थर्मल पावर प्रोजेक्ट नहीं आता है लेकिन वो दामोदर या उसकी सहायक नदी पर अवस्थित है, वह है सबसे पहले पतरातू थर्मल पावर प्रोजेक्ट। जी हाँ, यह भारत का पहला green thermal power project, most important बात, भारत का पहला ग्रीन थर्मल पावर प्रोजेक्ट कहाँ, पतरातू, रामगढ़ जिला। ठीक है, यही पतरातू में डैम है, बहुत ही खूबसूरत पर्यटन स्थल। ठीक है, यह दामोदर की सहायक नदी नलकारी में, और फिर दामोदर में ही आप जानते हैं जो Aiyar dam है उसका रिजर्वायर जो है उसको तेनुघाट बोला जाता है, जो कि एक अर्थ फील्ड डैम का एग्जाम्पल है। ठीक है, और यहाँ पे भी तेनुघाट थर्मल पावर प्रोजेक्ट जो है वह झारखंड सरकार के अंतर्गत आता था। इस तरह दो थर्मल पावर प्रोजेक्ट जो DVC का हिस्सा नहीं है वह है पतरातू थर्मल पावर प्रोजेक्ट और तेनुघाट थर्मल पावर प्रोजेक्ट।